नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल मित्रों, स्वागत है Samadhan कार्यक्रम में एक बार पुनः आप सभी का। मित्रों, एक बार एक भिखारी भीख मांगने के लिए निकला, एक साहूकार के पास पहुंच गया जो दुकान पे बैठे हुए थे। सुबह सुबह का समय था, बहुत सारी चीजें दुकान में थीं। भिक्षुक ने कहा कि सेठ जी, मुझे भिक्षा में गुड़ दे दीजिए थोड़ा सा। अब सुबह सुबह का समय था, बोहनी वोहनी हुई नहीं थी उसकी, तो सेठ जी ने नाराज होकर कहा कि भाग जाओ यहाँ से, सुबह सुबह आ जाते हैं भीख मांगने के लिए। तो भिखारी ने कहा कि सेठ जी, भले ही गुड़ मत दीजिए मुझे भीख में, लेकिन गुड़ जैसे बोल तो बोलिए, मीठे बोल तो बोलिए। ऐसा कहकर वो चला गया। सेठ जी को भी ये विचार आया कि सचमुच मुझे मीठा बोलना चाहिए था, मुझे ऐसी कर्कश वाणी का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए था। कई बार जीवन में हम दूसरों को कुछ भले ना दें, लेकिन यदि मीठे बोल दें तो भी सामने वाली आत्मा संतुष्ट हो जाती है, क्योंकि बोल का बहुत ज़्यादा महत्व है हमारे जीवन में। सुबह से लेकर रात तक हम बोलते रहते हैं, लेकिन बोल कैसे हों इस पर शायद कई बार हम ध्यान नहीं देते, जिसके कारण कई बार समस्याओं का हमें सामना करना पड़ता है। तो बोल कैसे हों, किस प्रकार से हम दूसरी आत्माओं को संतुष्ट करें, खुश करें, प्रसन्न करें, आज की हमारी चर्चा विशेष करके Samadhan में इसी पे होगी। भ्राता जी, बहुत बहुत अभिनंदन है, स्वागत है।
Thank you.
बच्चा जब पैदा होता है 2 साल में वैसे तो बोलना सीख जाता है, लेकिन कहते हैं कि क्या बोलना है, कैसे बोलना है, कहाँ बोलना है, ये सीखने में पूरी उम्र निकल जाती है। तो बोल कैसे हों?
यही सत्य है कि कई लोग अच्छे बोल बोल कर दूसरों की पीड़ा हर लेते हैं और कई लोग कटुवाणी बोल कर दूसरों को पीड़ित कर देते हैं। इसका एक सीधा सा अर्थ पाप और पुण्य से भी हो गया।
हम्म,
बोल के द्वारा ही जब हम दूसरों को सुख दे देते हैं, उनकी समस्याओं का निदान कर देते हैं, उनके बढ़े हुए तनाव को ढीला कर देते हैं, तो ये बहुत बड़ा पुण्य होता है। और बोल के द्वारा ही यदि हम ऐसा बोल दें कि दूसरा परेशान हो उठे, उसका जीवन चिंताओं से घिर जाए या वो दुखों के सागर में चला जाए, तो सचमुच इससे बड़ा पाप शायद ही कोई होता। लोग तो सोचते हैं किसी को मारना, जीव हत्या करना यही पाप है, पर बोल के द्वारा दूसरे के दिलों को दुखाना ये बहुत ही बड़ा पाप हो जाता है।
हम्म,
इसे निश्चित रूप से हर मनुष्य को बचना चाहिए। देखिए, मनुष्य बुद्धिमान प्राणी है, जानवर तो कुछ बोलेंगे नहीं, मनुष्य ही बुद्धिमान है, उसको ही बोलना है। ये कम्युनिकेशन का एक सुंदर तरीका है, आधार है। तो ये सत्य कहा आपने कि कई लोग जीवन भर बोलना सीखते नहीं।
हम्म,
जैसे कटुवाणी प्रारंभ में बोल रहे थे, मरने तक भी जब बीमार होते हैं तो बच्चों को डांटते डपटते, बुरा भला कहते ही देह त्याग करते हैं।
जी।
आंतरिक कड़वाहट, मुख से बाहर निकलती है, आंतरिक श्रेष्ठ भावनाएं मुख से बाहर निकलती है। तो पहले हम ये चेक करेंगे कि हमारा इनर वर्ल्ड कैसा है, हमारा आंतरिक संसार कैसा है। हमने अपना बाह्य संसार तो बहुत बड़ा चढ़ा के दिखा दिया, बना लिया, बहुत चीज़ें हमने तैयार कर ली, उनका हम उपभोग कर रहे हैं, उन्हें देखकर हम खुश हो रहे हैं, परंतु हमारा आंतरिक संसार कैसा है, बहुत ही माइन्यूटली इस पर जरा ध्यान देने की आवश्यकता है। अंदर में हमने क्या भरा है, दूसरों के लिए कैसे एटीट्यूड्स बनाए हैं, हमारी भावनाओं में दूसरों के लिए क्या है। उदाहरण मैं एक दूं, एक बहन ने मुझे फ़ोन किया कि मेरी शादी को बहुत साल हो गए, लेकिन मेरा पति मुझे प्रारंभ से ही कड़वे वचन बोलता है, मेरे से जरा सी गलती हुई बस, और उसने बोलना शुरू किया, तुम तो कुलक्षणी हो। पहला शब्द कहा ये बोलता है। पहले तो मैं हंसी में टाल देती थी, लेकिन रोज रोज सुनते सुनते आखिर मेरा दिमाग बहुत गर्म होने लगा है। और ऐसे शब्द बोलता है वो, तुम्हारी माँ ऐसी है, तुम्हारे भाई ऐसे हैं, धोखेबाज हैं। मतलब उसके मुख पर सुंदर वाणी है ही नहीं, जैसे राक्षस निवास करता हो उसकी जिह्वा पर उसने ऐसा कहा। तो कहा मैं क्या करूं, मैं बहुत दुखी हो गई हूँ, अब छोड़ के कहाँ जाऊँ, घर जाऊँ, बच्चे हैं वो भी सुनते हैं और मेरी ओर बड़ी रहम भरी दृष्टि से देखते हैं। मैं सोचा देखो मनुष्य कैसा है, बुद्धिमान प्राणी, और वो ये भी नहीं सोचता कि जो गृह लक्ष्मी है, जो तुम्हारी जीवन साथी है, जो बच्चों की माँ है, जिसको सब कुछ करना है, उसको तुम परेशान कर रहे हो। तो कारण यही कि अंदर में निगेटिविटी भरी हुई है। हो सकता है वो व्यक्ति दूसरों से कुछ बुरी चीज लेकर आता हो और सारा क्रोध इन पे उड़ेल देता हो।
घर में निकाल देता। जी।
तो हमने अपना इनर वर्ल्ड कैसा बनाया है? सचमुच अगर हम अपने बोल को चेंज करना चाहते हैं तो हमें अपनी भावनाओं को श्रेष्ठ करना पड़ेगा। मान लीजिए किसी ने किसी के लिए एक अवगुण चित्त पर रख लिया, ये व्यक्ति ऐसा ही है, तो जब भी वो उसको बोलेगा या उसके बारे में बोलेगा, वो जो भावना अंदर भरी, वो लक्षण उसके बोल में स्पष्ट झलकते हुए दिखाई देंगे। तो सचमुच हम ये ध्यान रख लें कि जैसा बोल हम दूसरों से सुनना चाहते हैं वैसा ही बोलें भी।
अंदर हमारी जो वृत्ति है उसके आधार पे ही हमारे बोल निकलते हैं। लेकिन आज ना तो आंतरिक वृत्तियां हमारी कैसी हैं उस पे मनुष्य का ध्यान है, और ना ही बोल पे। जैसा सामने सिचुएशन आई उसी आधार पे वो बोल देता है, या क्या बोलना है कैसे बोलना है, जैसे हमने शुरुआत की थी, उसे इस बात का ध्यान ही नहीं है। और ना ही इस प्रकार की ट्रेनिंग कहीं भी दी जा रही है, ना तो हमारे सिलेबस में ये सारी चीज़ें हैं और ना ही आजकल ये सारी चीज़ें देखने और सुनने में आती हैं। तो व्यक्ति यदि अपने आप को बदलना भी चाहता है या फिर ये अवेयरनेस लाना चाहता है या हम लाना चाहते हैं, क्या विशेष किया जाए इसके लिए समाज में?
हाँ, ये बहुत करके यही हो रहा है कि जो व्यक्ति दूसरों को बुरा बोल रहा है वो बड़े गर्व का अनुभव कर रहा है कि मैं ही ठीक हूँ, मैं देखा इन्हें सिखा दिया, मैं ऐसा बोलता हूँ, मेरे सामने सभी चुप हो जाते हैं, मैं मैं ये जो बकरियां करती है ना बकरे, वो अनेक मनुष्य करने लगे हैं।
हम्म, हम्म। जी। जी।
तो इससे सब कुछ खेल बिगड़ गया। और जैसे आपने कहा, इसकी न तो कहीं अवेयरनेस है, बहुत कम टीचिंग्स ऐसी हैं जो कहीं मनुष्य को सुनने को मिलता हो कि तुम्हें अच्छा बोलना चाहिए।
जी।
और ये देखने में आता है कि ये बोल ही संसार में बहुत सारी टेंशन्स का कारण है। बोल से ही अनेक कोर्ट केसेज हो गए हैं, बोल के कारण झगड़े, एक छोटी सी बात तूफान का रूप ले गई और मर्डर हो गए, बुरी चीज़ें हो गई, संपत्ति पे झगड़े हो गए और कोर्ट में केस चल रहे, कारावास झेल रहे हैं। पता चलता है केवल बोल। तो वास्तव में हमारी एजुकेशन में ये बहुत बड़ा मिसिंग पॉइंट है कि वहाँ इस तरह की बातें किसी को सिखाई नहीं जा रही। लेकिन अगर दसवीं क्लास तक भी बच्चों को ऐसी मॉरल एजुकेशन दी जाए कि वो कैसे बोलें, दूसरों से गलती भी हो जाए तो भी वो कैसे बोलें, दूसरों से कुछ ऐसे काम हो जाए, मान लो बच्चों का रिजल्ट ही थोड़ा ढीला आ गया, कैसे बोलें, और कुछ हो गया परिवारों में, कैसे बोलें, अगर बच्चों को ये सिखाया जाए तो इसका परिणाम बहुत सुंदर होगा।
हम्म, हम्म।
बहुत सारे बच्चे वो चीज़ सीख लेंगे और बड़े होकर उन पे ध्यान देंगे। इसलिए जैसे हम लोगों ने भी स्कूलों में प्रोग्राम किए टच the light के अंतर्गत, तो बच्चों को बहुत कुछ सिखाया जाता है और ये देखा गया कि बच्चों के रिजल्ट बहुत सुंदर हैं, उनके माँ बाप उनकी रिपोर्ट देते हैं कि हमारे बच्चों में क्या-क्या परिवर्तन आ गया।
हम्म,
हमारा ईश्वरीय विश्वविद्यालय ये सब टीचिंग्स रोज दे रहा है और हमारे यहाँ जो आने वाले हैं उनके लिए एक प्रावधान ही है कि वो रोज़ सवेरे नियमित रूप से यहाँ मॉर्निंग क्लास करेंगे।
जी।
कहीं वो छः से सात होती है, कहीं साढ़े छः से होती है। उसमें मनुष्य जब बैठता है, एक तो सामूहिक राजयोग मेडिटेशन करता है, उससे उसकी भावनाएं प्योरीफाई होती हैं। जब मनुष्य मेडिटेशन करता है तो उसे अपने अंदर छुपी हुई कमियों का या वो क्या गलती कर रहा है इसका क्लियर क्लियर एहसास होने लगता है, रियलाइजेशन होने लगता है। और यहाँ मनुष्य अपने को चेंज करने पर विचार करता है और मेडिटेशन की शक्ति उसे चेंज करने की प्रेरणा और बल भी साथ साथ देती है। तो ऐसी एजुकेशन हमारे यहाँ बोल पे बहुत अच्छा सिखाया जाता है। नॉर्मली हमारे यहाँ एक भाषा का प्रचलन रहता है, कोई व्यक्ति थोड़ा सा भी गलत वलत बोल दे गलती से तो लोग कहेंगे उसे, अरे भाई तुम्हें मनुष्य देवता बनना है, <laughs> देवता बनना है तो ऐसे बोल नहीं होने चाहिए, बस इतना ही काफ़ी होता है।
जी। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
तो अधिकतर देखा जाता है कि लोगों के बोल बहुत अच्छे रहते हैं हमारे संगठनों में।
जी।
हमारे यहाँ भी देखो हजारों लोग एक साथ रहते हैं, लेकिन बोल की गलती कोई कोई करता है, वो भी धीरे धीरे ठीक हो जाता है।
हाँ। हम्म। वैसे यहाँ देखने में विशेष करके ये बात आती है भ्राता जी कि जिनके साथ भी हम इंटरेक्ट करते हैं, जिनसे भी मुलाकात होती है, बहुत ही मिठास के साथ बोलते हैं, बहुत ही सभ्यता और शालीनता के साथ बोलते हैं। तो लगता है कि यहाँ कोई विशेष ऐसी शायद ट्रेनिंग दी जाती है और लगता है कि यही ट्रेनिंग स्कूल्स कॉलेजेस में भी यदि दी जाए तो बच्चे बहुत कुछ सीख सकते हैं। तो क्या कुछ विशेष प्रकार की ट्रेनिंग भ्राता जी, एक तो मेडिटेशन की आपने बात कही, क्या कोई खास ट्रेनिंग व्यक्तित्व विकास की या वाणी के लिए दी जाती है?
बिल्कुल ये सब भी बहुत अच्छा दिया जाता है, लेकिन मैं एक जनरल छोटी सी बात कहना चाहूँगा कि ईश्वरीय ज्ञान में हम सभी को तीन चीज़ें विशेष रूप से याद दिलाते हैं, स्मृति दिलाते हैं उनको।
हम्म, हम्म।
ज्ञान में एक बहुत अच्छी हमारी साधना है स्मृति स्वरूप होना। हमें कुछ स्मृतियाँ दिलाई जाती हैं, उसमें तीन पर मैं ध्यान दिलाऊंगा जिससे मनुष्य का व्यवहार, उसका बोल सब कुछ बदल जाता है कि तुम आत्मा हो और तुम प्रेम स्वरूप हो, तुम तो पवित्र हो, तो अंदर की भावनाएं भी पवित्र हैं तुम्हारी। तो जैसे जैसे ये अवेयरनेस किसी मनुष्य को आती है कि मैं तो आत्मा प्रेम स्वरूप और पवित्र हूँ, तो ये ईगो की भावना कि मैं ये हूँ मैं वो हूँ, वो खत्म होने लगती है।
हम्म।
इससे हमारे बोल काफी सुधरने लगते हैं। दूसरी चीज, हम केवल भगवान को याद करना नहीं सिखाते कि भगवान को याद करो, या तो दुनिया में भी लोग जाने अनजाने झूठे मूठे कैसे भी याद करते ही हैं।
जी।
तुम भगवान के बच्चे हो, इस बात को स्वीकार करो, ये परम सत्य है, अंतिम सत्य है, इसको कोई काट नहीं सकता। तुम भगवान के बच्चे हो, तुम उसे परम पिता कहते हो, तो भगवान के बच्चे कैसे होने चाहिए?
हम्म।
जब भगवान बोलता है तो उसके बोल महावाक्य कहलाते हैं, तो तुम उसके बच्चे होने के नाते तुम्हारे बोल कटु तो नहीं हो सकते। तो ये स्मृति के हम भगवान के बच्चे हैं, हमारे बोल को, हमारे व्यवहार को बहुत बदल देती है। और तीसरी सुंदर स्मृति है जो कहीं नहीं दिलाई गई थी।
हम्म।
चारों वेद लोगों ने पढ़ लिए, छह दर्शन पढ़ लिए, उपनिषद, गीता, रामायण, महाभारत और अठारह पुराण, लेकिन कहीं किसी ने ये ज्ञान नहीं दिया कि तुम सतयुग और त्रेता युग में देवता थे।
हम्म, हम्म। हम्म।
दो युग देव रूप में तुम रहे हो।
ये बहुत बड़ी स्मृति है।
बहुत बड़ी स्मृति है। तो तुम्हारे अंदर देवत्व है।
जी।
लोगों ने यही दिखाया, देवताओं की स्थापना कर लो, पूजा कर दो, फलाने देवता को प्रसन्न कर लो, यज्ञ में इन इन देवताओं की स्थापना कर दो, उनको भोग लगा दो, प्रसन्न हो जाएंगे वो।
हम्म, हम्म।
केवल इतना। बहुतों को तो ये पता नहीं चला कि भगवान और देवताओं में आखिर अंतर क्या है, तो लोग कंफ्यूज रहे।
कौन भगवान है इनमें? ब्रह्मा है, विष्णु है, शंकर है, इंद्र है, सूर्य है, या और ये सब देव माताएं हैं बहुत सारी जिनके मंदिरों में पूजा होती है, या महादेव है, कौन है आखिर?
हम्म।
तो एक बहुत अच्छी स्मृति दिला दी, तुम देव कुल की महान आत्माएं हो, दो युग तुमने देव स्वरूप में बिताए हैं, वो देवत्व तुम्हारे अंदर है, वो रॉयल्टी तुम्हारे अंदर है, उसे जागृत करो।
हम्म।
तो ये स्मृति आते ही वो देवत्व मनुष्य का जागृत होने लगता है और इससे बोल और व्यवहार में सब में रॉयल्टी आ जाती है। तो ये ईश्वरीय ज्ञान जरूर चाहिए।
बहुत ही गहरी बात। जी, जी, जी। मतलब ये तीनों ही चीज़ें बहुत ही गहरी लगी भ्राता जी कि मैं आत्मा प्रेम स्वरूप हूँ, परमात्मा की संतान हूँ, देवकुल की आत्मा हूँ, बहुत ही गहरी है। और रियली ये न केवल बोल के लिए मुझे लगता है बल्कि संपूर्ण जीवन ही इससे परिवर्तित हो जाएगा। लेकिन भ्राता जी, कई लोग ये कहते हैं कि मेरा जो बोल है वो ऐसा ही है। आपने जैसे भावनाओं की बात कही कि भावनाओं को ठीक करें तो बोल ठीक हो जाएंगे, लेकिन कहते हैं लोग कि मेरी भावनाएँ तो ठीक हैं लेकिन मेरी जो वाणी है, मेरे जो बोल हैं वो ऐसे ही हैं, तेज हैं। तो ये क्या तर्कसम्मत है कि भावनाएं तो अच्छी हैं लेकिन वाणी ऐसी है? क्या इसमें भी सुधार किया जा सकता है?
कभी-कभी ऐसा होता है कि किसी व्यक्ति को बोलने का संस्कार बन जाता है, जैसे वो मजाक में कुछ बोलेगा किसी को, या वो ज़्यादा बोलेगा, या वो थोड़ा अपना शो ऑफ करेगा, तो ये संस्कार बन जाता है।
जी। हाँ, हाँ।
तो कभी-कभी भावनाएं अच्छी होने के बावजूद भी वो संस्कार भावनाओं पे हावी हो जाता है और वो काम करने लगता है।
हम्म, हम्म। हम्म।
ये गलती हर व्यक्ति से होती रहती है प्राय कि भाई मेरे मन में तो कुछ नहीं था, मैं तो ऐसे ही बोल दिया।
हम्म, हम्म। मैं तो बोल गया ऐसा।
और ये सत्य भी होता है कि उनके अंदर कुछ नहीं होता, बड़ा प्रेम भाव होता है, लेकिन सुनने वाले को वो गलत लगता है।
<chuckles> जी। हाँ, हाँ।
चाहे हम हंसी में ही कहें, अगर किसी को कोई बात कड़वी लगती है, उसी की खुशी चली जाती है, उसको बेचारे को डिस्टरबेंस हो जाता है, या उसका मन एकदम मूड ही ऑफ हो जाता है कि मुझे क्या कह दिया, चार लोग बैठे थे देखा मुझे क्या कह दिया।
हम्म, हम्म।
तो ऐसे संस्कार को बदलने की ज़रूरत होती है और इसके लिए थोड़ा सा अपने पे ध्यान देना आवश्यक होगा।
हम्म।
देखिए, मैंने जब अपने में ये परिवर्तन किए तो मैं ऐसा करता था कि मंडे और गुरुवार, थर्सडे, मैं दो दिन मौन रखता था।
हम्म। जी।
हमारे यहाँ तब ये मौन रहने की प्रचलन बहुत ज़्यादा था, और जो मौन नहीं रख सकते थे वो ऐसा रखते थे कि जब कुछ बोलना है तो बहुत धीमे बोलना है, तो उसमें अनावश्यक बोल होते नहीं थे, ज़्यादा बोल भी नहीं होते थे।
हम्म, हम्म।
इससे धीरे धीरे बोल पर कंट्रोल होने लगता है।
हम्म।
दूसरी चीज़, ये एक लक्ष्य दिया गया था हमें कि जहाँ पचास बोल से काम कराना है वहाँ पाँच बोल से कार्य कराओ।
तो वाणी को सारयुक्त करने की आदत पड़ी।
जी, जी।
उसकी जगह हम वही बात दस मिनट के बजाय दो मिनट में कह दें और ऐसे सार युक्त, ऐसे सुंदर शब्दों से कहें कि हम अपनी बात को क्लियर कर सकें।
हम्म, हम्म।
ऐसी आदत डालने से वो जो ऐसे संस्कार हैं जो हमारी भावनाओं पर भी हावी हो जाते हैं वो बदल जाएंगे।
हम्म। जी। और वैसे भी भ्राता जी मैंने सुना है कि आजकल मौन थेरेपी भी बहुत प्रचलित होता चला जा रहा है, ना केवल बीमारियों को ठीक करने के लिए लेकिन अपनी पर्सनालिटी को भी डेवलप करने के लिए, उसमें चेंजेस लाने के लिए। तो भ्राता जी एक जैसे आपने कहा दो दिन हफ्ते में मौन पूरी तरह आप लोग रहा करते थे, आम व्यक्ति जो कामकाजी है, जो जिसको काम करना पड़ता है, स्थानों पे जाना पड़ता है, वो लोग कैसे मौन का अभ्यास कर सकते हैं?
मौन बहुत ही अच्छी चीज है।
जी।
अच्छी इसलिए कि हमारे चाहे ब्रेन की शक्ति कहो, चाहे टोटल आत्मा की शक्ति, बोलने से भी तो नष्ट होती है ना, यूज भी होती है। देखो जो लोग टीचर हैं या लेक्चर देते हैं, वो अगर एक घंटा बोलेंगे, डेढ़ घंटा बोलेंगे तो उनको थकान अवश्य होगी, क्योंकि उससे हमारी एनर्जी कहीं ना कहीं यूज हो रही है।
हम्म, हम्म।
जो वेस्ट बोलते हैं, जो गुस्से में बोलते हैं या जो अहंकार में बोलते हैं, उनकी ये शक्तियाँ बहुत नष्ट होती हैं और कहीं ना कहीं इसका इफेक्ट उनकी कार्य प्रणाली पर, उनको मिलने वाली सफलता पर जरूर पड़ता है।
हम्म।
बल्कि जो ऐसा करते हैं वो सदा स्वस्थ भी नहीं रह पाते हैं, हर चीज़ पे इनका बुरा असर पड़ता है।
हम्म, हम्म।
इसलिए ऐसे लोग जो नौकरियों में हैं, जो मौन ऐसे नहीं रख सकते हैं, वैसे तो देखो जिसको रखना है वो रखते भी हैं।
जी।
हमारे यहाँ आने वाले ही सुनाते हैं कि हम एक दिन अपने ऑफिस में मौन रखते हैं, लोग हमें बड़ा कोऑपरेट करते हैं, कोई कोई मजाक भी करते हैं, मौनी बाबा आ गए, <laughs> लेकिन कोऑपरेट करते हैं और कहीं बोलना है तो हम धीरे बोल के अपना काम कर लेते हैं।
जी, वैसे चाहे वो तो सैटरडे संडे तो ऑफ रहता है, उस दिन भी वो मौन रख सकते हैं।
हाँ हाँ और नहीं, इससे इसके अलावा मैं एक चीज़ और कहूँगा कि सवेरे के दो चार घंटे फिक्स कर लें कि इसमें हमें मौन रखना है।
जी। हम्म, हम्म।
जो लोग छः बजे उठते हैं, छः से दस का टाइम रख लें, चार बजे उठ जाते हैं, चार से आठ का रख लें, इसका बहुत फ़ायदा होगा। क्योंकि मौन से क्या होता है, हमने मुख का मौन जैसे ही कर लिया, मुख को यानी बंद कर दिया, तो हमारा जो मन है वो सुंदर विचारों का निर्माण करना प्रारंभ कर देगा।
हम्म।
एक ही तरफ हमारी शक्ति यूज होगी, या तो हम उसे बोल में बहा दें या तो सुंदर चिंतन में उसका आनंद ले लें। तो अगर हमने बोल को बंद कर लिया है तो सुंदर चिंतन हमारे माइंड में रहेगा, जो चिंतन आत्मा के लिए बहुत बड़ी शक्ति है, हमारे लिए, यानी आत्मा कोई और नहीं, मनुष्य जीवन के लिए जो बहुत बड़ी शक्ति है, जो उसको सफल करेगी।
भ्राता जी, ये जो मौन की बात आप कर रहे हैं, तो इस मौन का क्या हमारे स्वास्थ्य के ऊपर भी विशेष प्रभाव पड़ता है, या फिर जैसे आपने कहा कि एक वाणी में जो एक प्रकार की अनियमितता आ गई है, उसमें भी विशेष इसका असर देखने में आता है?
इसका स्वास्थ्य पे भी बहुत अच्छा असर होगा और विशेषकर विद्यार्थी जो हैं उनकी एकाग्रता पर भी इसका बहुत गहरा प्रभाव होगा।
हम्म, हम्म।
जैसे मैंने कहा बोल का हम ज़्यादा प्रयोग कर रहे हैं तो ब्रेन की शक्तियां उसमें यूज हो रही हैं, मान लो मैं एक छोटा सा उदाहरण दूं, भोजन किया हमने, दोपहर में भोजन किया और लोग कहते हैं कि भोजन करने के बाद थोड़ी देर आप रिलैक्स हो लो, 20 मिनट यदि कुर्सी पर भी शांति से बैठा जाए without any action, without any हलचल, तो भोजन बहुत अच्छा डाइजेस्ट होगा और उससे हेल्थ बहुत अच्छी रहेगी।
जी। हम्म, हम्म। जी। हम्म। हम्म।
लेकिन मान लो भोजन किया और लोग फिर गपशप में लग गए, तो ब्रेन की कुछ शक्तियां उधर यूज होने लगी, ब्लड हमारा जाने लगेगा, तो वो डाइजेशन में दिक्कत हो जाएगी।
हम्म। जी। बिल्कुल।
इसलिए जब मौन किया जाता है, विशेषकर ये भी नियम बना सकते हैं कि भोजन के आधे घंटे बाद तक हम मौन धारण कर लें, तो उससे हमारा डाइजेशन बहुत अच्छा होगा, हेल्थ अच्छी होगी।
हम्म, हम्म। हम्म।
क्योंकि अगर पाचन तंत्र बिल्कुल परफेक्ट है तो अनेक रोगों से मनुष्य मुक्त है, और पाचन तंत्र में यदि गड़बड़ हो रही है, भोजन ही हजम नहीं हो रहा है, तो न चाहते भी मनुष्य अनेक रोगों का शिकार हो जाएगा।
भ्राता जी, तो मौन आपने कहा कि भोजन के बाद रखें, मुझे तो लगता है कि लोग भोजन करते हुए भी मौन नहीं रहते, भाग दौड़ के आजकल खाना खा रहे हैं या फ़ोन मोबाइल पे बात करते भोजन कर रहे हैं।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल
ये क्या अ, अच्छा है स्वास्थ्य के लिए?
बिल्कुल ये खराब है। देखो डॉक्टर ये कॉमन बात बताते हैं कि भोजन हम कर रहे हैं और बात कर रहे हैं, तो कभी वो जो भोजन है अन्न नली से श्वास नली में भी जा सकता है, चला जाता है।
हम्म। हम्म।
कभी हवा भी बाहर की जाती है, उससे गैस ट्रबल पैदा होती है।
हम्म, हम्म।
तो टोटली ये जो चीज़ें हैं हेल्थ के लिए नुकसानकारक हैं।
जी।
इसलिए पहले से ही लोग जब भोजन करते थे शांत में और भगवान की याद में करते थे। हमारे यहाँ भी यही विधान है, जब हम भोजन करेंगे तो उसको परमात्मा को अर्पित करेंगे, शांत में हम भोजन करेंगे, तो इसका रियली ये बिल्कुल सत्य है कि मनुष्य के स्वास्थ्य पे गहरा असर होता है।
हम्म, हम्म। बिल्कुल, तो मतलब मौन में रह कर के भोजन यदि किया जाए तो बहुत अच्छी चीज़ रहेगी। और आमतौर पे व्यक्ति सारे दिन तो बोलता ही है और मौन की यदि हमारी चर्चा हो रही है तो भोजन के समय कम से कम एक नियम बना ले कि मैं मौन में रह कर के, ईश्वर की याद में रह कर के, शांत चित्त होकर के भोजन करूँगा, तो शायद उसका स्वास्थ्य भी बहुत अच्छा हो जाएगा।
दूसरा भी इसमें है कि जब हम शांत रहकर भोजन कर रहे हैं तो आम रूप से लोग जानते हैं ये जो ग्रंथियां हैं हमारी, यहाँ से स्लाइवा उसका सिक्रेशन होता है, लार जिसे कहते हैं, और वही लार भोजन को हजम करने में मुख्य भूमिका निभाती है।
जी। हम्म, हम्म। जी। हम्म। जी, जी।
इसलिए जो लोग जल्दी जल्दी खा रहे हैं, बातचीत करके खा रहे हैं, उनका स्लाइवा सिक्रेशन उसका हो ही नहीं रहा, बहुत कम हो रहा है।
हम्म, हम्म।
इसका भी डाइजेशन पर बुरा असर पड़ेगा। और जो शांत होके बहुत प्रसन्न मन से भगवान को धन्यवाद देते हुए, प्रकृति को धन्यवाद देते हुए, ये सब तरीके हैं मन को खुश करने के, तो लार का सिक्रेशन भी बहुत अच्छा होगा और हाजमा परफेक्ट होगा।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। भ्राता जी, कई लोगों की आजकल हम लोग राजनीति में भी सुनते हैं, कहते हैं कि इस जुबां फिसल गई, और ये जुबां जब फिसल जाती है तो बहुत बड़ी-बड़ी घटनाएं, दुर्घटनाएं हो जाती हैं, बड़े आक्रमण होने लगते हैं, तो वो भी बड़े परेशान होते हैं। बाद में फिर से उन्हें एक बयान देना पड़ता है कि नहीं जी ऐसी बात नहीं थी, ये मीडिया वालों ने तोड़ तोड़ मरोड़ के पेश कर दिया, तो दोष मीडिया वालों को दे देते हैं।
दोस्त मीडिया वालों का बेचारा।
तो ये जुबां फिसलने से भी लोग बहुत ज़्यादा परेशान हैं।
कैसे इसे फिसलने से बचाया जा सकता है?
जुबा क्या फिसलती है, अंदर की भावनाएं उस तरह की होते हैं, अंदर में क्रोध भरा होता है तो किसी भी दूसरी पार्टी वाले के लिए कुछ भी बोल देते हैं, फिर वो सोचते हैं यार ये तो गलत बोला गया भाई, ऐसा तो नहीं है, ये तो मेरे से गुस्से में बोला गया, और वो ये तो नहीं कहेंगे तो जुबान फिसल गई ये कह देते हैं। वास्तव में जुबान हमारी है, वो फिसल कैसे जाएगी भला।
जी, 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 जी। तो वही बात रहता है जी, कई बार ये चीज़ भी बहुत ज़्यादा परेशानी का सबब बन जाती है कि घाव कर जाती है। जैसे कहते हैं ना कि तलवार का घाव तो फिर भी भर जाता है, वाणी का घाव कभी भी नहीं भरता। न फिसले, क्या विशेष किया जा सकता है?
यही संयम की बहुत आवश्यकता है जो हम लोग स्पिरिचुअल नॉलेज में और राजयोग की शिक्षा में सिखा रहे हैं कि अपनी वाचा पर भी संयम, अपनी जीभ पर भी संयम, और विशेषकर जो पॉलिटिशियंस हैं उनको तो बहुत गंभीर होना चाहिए।
हम्म, हम्म। जी।
जो पॉलिटिशियन, जो नेता गंभीर नहीं है उसको न तो लोग समझदार मानेंगे और न उसकी ओर कोई आकर्षित होंगे।
हम्म, हम्म। जी।
नेता वो सुने सबकी, संभाले सुनाए बहुत कम, यही सच्चे नेता की पहचान होती है।
जी। हम्म, हम्म।
लोग कुछ कुछ कहेंगे लेकिन वो तुरंत रिएक्ट करके कुछ भी बोल दे किसी के लिए, ये बिल्कुल गलत होता है, क्योंकि वो भी एक उनकी फैमिली होती है ना वहाँ, चाहे कोई किसी भी पार्टी का हो, मान लो एमपी हैं, अभी किसी पार्टी का हो, कैसा व्यक्ति हो, है तो वो एक फैमिली हो गई ना।
हाँ, हाँ। जी।
वो उस पार्लियामेंट को तो अब लोगों ने मंदिर कह दिया, उस मंदिर में वो सब इकट्ठे बैठते हैं, तो वहाँ एक दूसरे के लिए सम्मान होना ही चाहिए।
हम्म, हम्म। जी।
तो विशेष रूप से क्रोध की भावना को समाप्त करके सम्मान की भावना जब हम अपने अंदर लाते हैं, तो अगर हमें बोलना भी है, दूसरे की गलती है भी, तो हम सुंदर शब्दों का प्रयोग करते हैं ताकि हमारी शालीनता भी बनी रहे और हम अपनी बात भी कह दें।
हम्म। जी। हम्म। जी, ये बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है भ्राता जी। मैं चाहूँगा कि कल भी हम इस चर्चा को जारी रखें आपके साथ कि हमारे बोल कैसे नहीं होने चाहिए और कैसे होने चाहिए, क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ है ये। जैसे कि हमने आप सारी चर्चा में देखा कि किसी को घाव ना हो जाए, बल्कि फूल बरसें तो वास्तव में हमारी भी प्रसिद्धि होगी और साथ ही सभ्यता और शालीनता का तो हमें ध्यान रखना ही चाहिए। आज के सुंदर प्रकाश के लिए भ्राता जी आपका बहुत-बहुत शुक्रिया। मित्रों, वास्तव में वाणी के लिए कहा जाता है कि बोल आपको तख्त भी दिलाता है तो बोल आपको तख्ते पे भी चढ़ा सकता है। बोल के लिए ही कहा जाता है कि वो द्रौपदी के बोल ही थे जिसके कारण महाभारत हो गया। उन्होंने कहा अंधे की औलाद अंधे, केवल एक वाक्य ये ऐसे तीर की तरह चुभ गए दुर्योधन को कि इतना बड़ा हमने देखा महाभारत हो गया। रामायण को भी यदि देखा जाए उसमें भी कहीं ना कहीं बोल ही कारण बनते दिखाई देते हैं। आज भी यदि घर में, समाज में रामायण और महाभारत हो रहे हैं, द्वंद्व हो रहे हैं, युद्ध हो रहे हैं, समस्याएं पैदा हो रही हैं, कहीं ना कहीं बोल उसके कारण बनते हैं। एक बहुत बड़ी चीज़ है जिसे हमें सीखने की आवश्यकता है, कैसे हों हमारे बोल, तो क्या बोलें और क्या ना बोलें, इस पे हम अपनी चर्चा को आगे भी भ्राता जी के साथ जारी रखेंगे। आप बने रहिएगा Samadhan कार्यक्रम में हमारे साथ। नमस्कार।